सब्सक्राइब किये चे अराइफ 34 न्यूज को और नोटिफिकेशन के लिए घंटी जरूर दबाए सबसे पहरे हमारी वीडियो को देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपकी दोस्ति माईशी उपाद्य है और स्वागत है आपका घरेलू नुस्के में काले होटो को गुलाबी करने के मैं आज आपको उपाए बताने वाली हूँ होट गुलाबी करने के उपाए काले होट चहरे की सुन्दरता को फीका कर देते हैं लड़कियां अपने होटो के काले पन को दूर करने के लिए लिपस्टिक का सहारा ले लेती हैं पर लड़के अपने काले होटो को गुडाबी कैसे करें कुछ लोग होटो की लाली वापिस लाने के लिए लिप बाम और ब्यूटी क्रीम का प्रयोग भी करते हैं पर हम होटो का कालापन दूर करने के घरेलू नुसके अपना कर आसान तरीके से घर पर ही इसका इलाज कर सकते हैं आज हम आपको इस वीजियो में होटो का कालापन कैसे दूर करें ये बताने वाले हैं वो भी घरेलू नुसके से मौसम हो या गर्मी का मौसम में आए बदलाओं के कारण अक्सर होट फट जाते हैं वैसे तो लिपल स्टिक से होटों को सुन्दर दिखा सकते हैं पर इसके ज्यादा प्रयोग से होटों की प्राकृतिक सुन्दरता खत्म हो जाती है होटों का फटना रोकने वाख खूबसूरत गुलाबी होट के लिए उपचार के बाद भी अगर आपको फाइदा नहीं मिल रहा तो यहां बताए कारगर नुस्थ के अपना कर आप अपने होटों की सुन्दरता बढ़ाने में मदद कर सकते हैं पहले मैं आपको बता दूँ की होट काले होने के कारण क्या है चाय कॉफी का सेवन अधिक करना, धुर्मपान अधिक करना और तंबाकू खाना लंबे समय तक तेज धूप में खूमने से भी होट काले हो जाते हैं बाजार में मिलने वाली कॉस्मेटिक ब्यूटी प्रोड़क्ट का साइड इफेक्ट से भी ब्लैक लिप्स हो जाते हैं अब मैं आपको बताती हूँ की काले होटो को गुलावी करने का उपाई क्या है दूद की मलाई होटो को मुलायम और लाल बनाने का प्राकरतिक तरीका है थोड़ी सी मलाई में एक चुटकी हल्दी मिलाकर हलके हाथों से होटो की मालिश करें इस घरेलो नुसके को कुछ दिन निरंतर करने से लिप्स पेंक होने के साथ साथ होटो का सूखना भी दूर हो जाता है गुलावी होट के उपाई करने के लिए गुलाव के फूलो की पंखडियां काफी कारगर हैं गुलाव की पंखुडियां पीस कर इसमें थोड़ी सी गिलिस्रिन मिलाएं और पेस्ट तियार कर लें इस पेस्ट को हर रोज रात को सोने से पहले होट पर लगाएं वसुबा धोएं होटो को अकालपयन दूर करने के उपाई में कच्चा दूद रामबान उपाई है और डार्क लिप्स को मुलायम वसुंदर बना सकते हैं